राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, PAMBAN BRIDGE तो आप सब जानते ही होंगे, पिछले दो तीन वीडियोस बना के उसकी सारी अपडेट्स मैंने जो है कवर करी है। तो फाइनली उसके ऊपर एक और TRIALS यहाँ पे जो है लिए गए हैं, जिनको आप कह सकते हो एक स्पीड ट्रायल कितना लिया गया है, और एक ईएमडी लोकोमोटिव और कुछ आईसीएफ कोचेस के साथ में पंबन रेलवे स्टेशन से मंडपम रेलवे स्टेशन के बीच में जो है ट्रायल लिए गए हैं। और दोस्तों, इन्हीं दोनों रेलवे स्टेशन के बीच में आता है आपका PAMBAN BRIDGE, जिसके लिए मेन ये ट्रायल जो है लिए जा रहे हैं। अब दोस्तों, ये बात तो हम सब जानते ही हैं कि PAMBAN BRIDGE को जो है नया बनाया जा रहा है। इससे पहले वाला जो ब्रिज था वो लगभग 1914 के आसपास बनाया गया था और दिसंबर 2020 में उसको कम्प्लीटली बंद कर दिया गया, मतलब वहाँ पे ट्रैफिक वगैरह कम्प्लीटली रोक दिया गया। और अब ये नया ब्रिज जो है ऑलमोस्ट तैयार होने को आ रहा है। दोस्तों, ये जो TRIALS इस बार हुए हैं यहाँ पे लिए गए हैं सीआरएस TRIALS, जिनको कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी कहा जाता है। यदि आपको नहीं पता है कि सीआरएस क्या होता है या सीआरएस TRIALS क्या होते हैं, इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है, आप आई बटन में जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों, इस ट्रायल के ऊपर अब वीडियो बनाना इसलिए बहुत ज़रूरी था क्योंकि इंस्पेक्शन बहुत ही अच्छे तरीके से जो है यहाँ पे की जा रही है। पूरे PAMBAN BRIDGE के अंदर 99 जो है पिलर्स हैं और इन 99 पिलर्स की चेकिंग इतने अच्छे से की है कि जो सीआरएस है, मतलब जो commissioner of railway safety person है, उन्होंने एक एक स्पैन को, एक एक पिलर को जो है उसके चेक किया है अच्छे से और, अ, मतलब जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसको जो है अच्छे से चेक किया है। अगर आप लोग सीआरएस वाला वीडियो कि मैंने जिसमें समझा रखा है सीआरएस क्या होते हैं, वो देख के इस वीडियो को अगर देखोगे ना दोबारा तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। दोस्तों, मेरी कहीं ना कहीं एक एक्सपेक्टेशन ये है कि अभी ना TRIALS का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ है इस ब्रिज के ऊपर, ठीक है, मतलब इनॉग्रेशन की डेट में अभी वक्त है, क्योंकि दोस्तों PAMBAN BRIDGE जो है वो कम्प्लीटली इलेक्ट्रीफाइड है और अभी के लिए जो TRIALS वगैरह लिए गए थे वो एक डीजल लोकोमोटिव के साथ में लिए गए थे। तो हम ये मान सकते हैं कि मे बी ये जो ब्रिज है वो भी एनर्जाइज्ड नहीं है। एनर्जाइज्ड नहीं है का मतलब इसकी जो ओएचई है उसके अंदर अभी करंट नहीं दौड़ रहा है। पर अगर हम रेलवे के पैटर्न्स को ध्यान से देखें तो वो इस सेक्शन को नॉन इलेक्ट्रीफाइड वे में तो स्टार्ट बिल्कुल भी नहीं करेगा, वो इलेक्ट्रिफिकेशन के साथ ही इसको जो है स्टार्ट करेगा। तो हमको अभी और मेरे ख्याल से ट्रायल देखने को मिलेंगे जहाँ पे दोस्तों इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव के साथ में जो है TRIALS को लिया जाएगा। अब दोस्तों रेलवे जो है इस PAMBAN BRIDGE को लेकर काफ़ी सीरियस रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों PAMBAN BRIDGE जो है इंडिया का पहला वर्टिकल लिफ्ट ब्रिज जो है बनने वाला है और आने वाले समय में एक टूरिस्ट अट्रैक्शन भी बनेगा और साथ ही साथ जो रामेश्वरम टेम्पल है वहाँ की कनेक्टिविटी को देने में भी बहुत ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट होगा, जिसके चलते रेलवे इस ब्रिज के बनने के बाद काफ़ी सारी ट्रेनें जो है इस रूट पे चलाने वाला है। जिस तरीके से हम ये मान सकते हैं कि एक VANDE BHARAT तो हमको देखने को मिलेगी चेन्नई से, अ, मैं रामेश्वरम तो एक्सपेक्ट कर ही सकता हूँ। बाकी आप कमेंट में बताइएगा कि और किस जगह से VANDE BHARAT प्रोबेबली चलाई जा सकती है रामेश्वरम तक के लिए। इसके अलावा दोस्तों जो मदुरई स्टेशन है वहाँ से रामेश्वरम तक के लिए वंदे मेट्रो भी जो है आ सकती है। और अगर रेलवेज अच्छे से इस पोटेंशियल को यूज़ करना चाहता है, मतलब मोनेटाइज करना चाहता है बेसिकली PAMBAN BRIDGE को, तो एक ऐसी ट्रेन भी जरूर से चलाए जहाँ पे ट्रेन के लास्ट में एक विस्टाडोम कोच जरूर से लगा हुआ हो। जब भी ट्रेन इस PAMBAN BRIDGE से गुजरे तो लोग उस रास-, उस नज़ारे को जो है बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकें। बाकी दोस्तों आप क्या बोलना चाहेंगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। इस वीडियो में इतने रखते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द एक और वीडियो में।